हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है ये सीटेट सेट का भाग तीन है, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और देखिए आप कितना क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। सभी क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं फ्रेंड्स, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। स्टार्ट करते हैं आज का पहला नंबर क्वेश्चन जो छियालीस नंबर से शुरू हो रहा है। क्वेश्चन है फ्रेंड्स, शिवानी द्वारा पूछे गए प्रश्न एक का उत्तर शिक्षक तत्काल नहीं दे सकता। शिवानी द्वारा पूछे गए एक प्रश्न का उत्तर जो टीचर है वो तत्काल नहीं दे सकता। टीचर्स को या शिक्षक की प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए? अगर टीचर के द्वारा, अगर टीचर है और टीचर से किसी बच्चे ने एक क्वेश्चन पूछा और उस समय टीचर को नहीं आ रहा है, तो उसके बाद टीचर्स की प्रक्रिया क्या होनी चाहिए ये बताना है आपको। ऑप्शन एक है, शिक्षक द्वारा शिवानी को चुप करा देना चाहिए। ऑप्शन बी है, शिक्षक द्वारा शिवानी का ध्यान बटा देना चाहिए। शिक्षक को कहना चाहिए मैं नहीं जानता। शिक्षक द्वारा इस प्रश्न का सही उत्तर समझ, उत्तर बाद में समझ कर देना चाहिए। तो आंसर आपका जो है फ्रेंड्स फोर सही हो जाएगा। ठीक है, अगर कोई आपसे स्टूडेंट विद्यार्थी अगर पूछता है क्वेश्चन, उस समय आपको नहीं आता है, तो आपका एक कर्तव्य बनता है, जिम्मेदारी बनता है कि उस समय आप बच्चे से बोले कि इस समय नहीं आ रहा है, हम आपको कल बता देंगे या कुछ देर बाद ज़रूर बता देंगे। ये अच्छा आइडिया है। ठीक है, यही होना चाहिए हर टीचर को, क्योंकि हर किसी को हर चीज़ आए ये भी कंफर्म नहीं है कि हर चीज़ हर किसी को आना ही चाहिए। हाँ, नहीं आ रहा है ये कोई गलत बात नहीं है। हाँ, बच्चे को टाल मटोल नहीं करना है, उसको इधर उधर नहीं भटकाना है, उसको आप बता दीजिए कि हाँ आपको एक घंटे में, दो घंटे में या कल आपको बताएंगे, समझ कर बता देंगे। तो ये वाला ऑप्शन आपका जो फोर है वो सही है कि शिक्षक द्वारा इस प्रश्न का सही उत्तर बाद में समझ कर देना चाहिए। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। आगे देखते हैं सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, बच्चे की जिज्ञासा शांत करनी चाहिए। जो बच्चे की जिज्ञासा है उसको शांत करनी चाहिए। क्यूरोसिटी को कब शांत करना चाहिए? जब शिक्षक फुर्सत में हो, गलत बात है। जब विद्यार्थी फुर्सत में हो, ये भी गलत बात है। कुछ समय बाद या पश्चात, डी है तत्काल जब विद्यार्थी द्वारा जिज्ञासा की गई है। तो आंसर आपका फोर सही हो जाएगा दोस्तों, तत्काल जब विद्यार्थी द्वारा जिज्ञासा व्यक्त की गई है। जब बच्चे में जानने की इच्छा हुई है, अगर आपको उसका आंसर मालूम है तो आप उसको तत्काल उसका उत्तर दें, जिससे कि उसका जो होता है प्रोसेस अच्छा हो जाता है, बच्चे में पूछने की जिज्ञासा बढ़ जाती है, जिससे बच्चा मोटिवेट होता है और क्वेश्चन पूछता है। तो उसी समय तत्काल अगर बच्चे में कोई भी स्टूडेंट में कोई भी जिज्ञासा हो रही है तो टीचर्स को चाहिए कि उसी समय दे, टाल मटोल ना करे कि फुर्सत मिलेगा तब बताएंगे या तुम फुर्सत में होना तब बताएंगे या कुछ समय बाद बताएंगे, ऐसा नहीं है। अगर आपको मालूम है तो उसी समय आप क्या करें, बच्चे की जिज्ञासा को शांत करें, यही सही आंसर होगा।
आगे देखते हैं अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, आप अनपढ़ माता-पिता के बच्चे को अंग्रेजी सिखाना चाहते हैं। आप अनपढ़ माता-पिता के बच्चों को अंग्रेजी सिखाना चाहते हैं, तो ये क्या होगा? ऑप्शन एक है आप बच्चे से अंग्रेजी में बात करेंगे, आप बच्चे को अंग्रेजी में बोलने के लिए बाध्य करेंगे, आप बच्चे को मातृभाषा में बोलने से रोकेंगे, आप उसे मातृभाषा की सहायता से अंग्रेजी सिखाने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों आपको जो आंसर हो जाएगा आपका फोर सही हो जाएगा, डी सही हो जाएगा। दोस्तों दो आंसर तो एकदम गलत है, ठीक है ना, हम किसी को बाध्य नहीं कर सकते, ना उसको भाषा मातृभाषा बोलने पे रोक लगा सकते, ये दोनों एकदम गलत है। हाँ, पहला वाला थोड़ा सा कुछ सेंस में सही है, लेकिन वो भी परफेक्ट नहीं है जितना आपका डी है। आप बच्चे से अंग्रेजी में बात करेंगे तो, तो कुछ समझेगा ही नहीं, क्योंकि भाई उसका मातृभाषा है, उसके घर में अंग्रेजी कोई पढ़ा लिखा नहीं है, कोई बोलता नहीं है, और आप उससे इंग्लिश में बात करेंगे तो वो तो समझ ही नहीं पाएगा, तो वहाँ पे तो ये नहीं होगा। हाँ, बच्चा को आप ये भी नहीं कहेंगे तुम इंग्लिश में ही बोलो, जो बी ऑप्शन कह रहा है कि आप बाध्य करेंगे, ऐसा भी नहीं आप कर सकते हैं। और सी वाला ऑप्शन है कि मातृभाषा में बोलने से रोकेंगे, बच्चे को कहेंगे आप मातृभाषा में बोलो, उसकी अभिव्यक्ति ही खत्म हो जाएगी, क्योंकि वो इंग्लिश जानता नहीं है, जो भाषा जानता है उसे भी आप रोक रहे हैं तो कहाँ से बोलेगा। तो ये भी तीनों ऑप्शन जो है गलत है। फोर ऑप्शन आपका सही है कि आप उसे मातृभाषा की सहायता से अंग्रेजी सिखाने का प्रयास करेंगे। जैसे हम लोग हिंदी के हिंदी को जानकर ही इंग्लिश को जानते हैं, जैसे के से क, के से ख पहले सीखे हैं तब हम जाकर कह देते हैं कि हाँ के से क होगा, तब हम इंग्लिश को पढ़ पाते हैं, नहीं तो हम लोग कहाँ पढ़ पाते हैं। तो इस तरह क्या होगा कि आप उसे मातृभाषा की सहायता से अंग्रेजी सिखाने का क्या करेंगे, प्रयास करेंगे। आगे देखिए उनचास नंबर, बाल मनोविज्ञान के आधार पर कौन सा कथन सर्वोत्तम है? बाल मनोविज्ञान के आधार पर कौन सा कथन सर्वोत्तम है? ऑप्शन एक है सारे बच्चे एक जैसे होते हैं, ऑप्शन बी है प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है, कुछ बच्चे विशिष्ट होते हैं, कुछ बच्चे एक जैसे होते हैं। दोस्तों तो इसका आंसर हो जाएगा दो, जो बी है वो सही हो जाएगा कि प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है। हर बच्चे की जो क्षमता है, व्यक्तित्व है, सबका अलग-अलग है, सबका सीखने का ढंग अलग है, सबकी निगाहें अलग है, सबको नजरिया अलग है, हर तरह का व्यक्तित्व है। तो व्यक्तित्व जो होता है भिन्न होता है सभी का। तो बाल मनोविज्ञान के आधार पर कौन सा कथन सर्वोत्तम है, तो वो हो जाएगा कि प्रत्येक बच्चा अपने आप में क्या होता है, विशिष्ट होता है। ये वाला आंसर आपका सही हो जाएगा बी। पचास नंबर देखते हैं, बच्चे का मूल्यांकन होना चाहिए। बच्चे का मूल्यांकन किस तरह से होना चाहिए? बोर्ड परीक्षा द्वारा, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन द्वारा, गृह परीक्षा द्वारा, लिखित और मौखिक परीक्षा द्वारा। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों बी, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन द्वारा बच्चे का मूल्यांकन होना चाहिए। बी ऑप्शन सही है। आगे देखिए इक्यावन नंबर, बच्चे के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम कितने वर्ष के बच्चों के लिए लागू है? तो बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत कितने बच्चे को, कितने वर्ष तक के बच्चे को निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध कराने का प्रावधान किया गया है? ऑप्शन एक है छः से चौदह वर्ष के बीच, सात से तेरह वर्ष, पाँच से ग्यारह वर्ष और डी है छः से बारह वर्ष। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों ए छः से चौदह वर्ष तक। छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराया जाएगा, ऐसा हमारे संविधान में उल्लिखित है, अधिकार है। ठीक है, छः से चौदह वर्ष। बावन नंबर क्वेश्चन, शिक्षक का ज्ञान होना चाहिए। जो टीचर है, टीचर को ज्ञान होना चाहिए, शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए। किस चीज़ का ज्ञान होना चाहिए? अध्यापन विषय का, बाल मनोविज्ञान का, शिक्षा संहिता का, अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान का। तो टीचर्स को, जो शिक्षक है, को ज्ञान होना चाहिए टीचिंग सब्जेक्ट का, चाइल्ड साइकोलॉजी का या education कोड का, या डी है अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान का। तो आंसर आपका हो जाएगा फ्रेंड्स डी सही हो जाएगा। अध्यापन विषय जो होगा उसका और बाल विज्ञान दोनों का होना चाहिए। ठीक है, आपका जो है इन दोनों का मिश्रण होना चाहिए। आपको आना चाहिए कि आपकी जो टीचिंग सब्जेक्ट है उस पर भी आपका अच्छा कमांड होना चाहिए और साइकोलॉजी तो आपको आना चाहिए। तो ये शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए, तो दोनों का, अध्यापन विषय और बाल मनोविज्ञान का। आगे देखिए तिरपन नंबर क्वेश्चन, एक बच्चे की वृद्धि और विकास के अध्यापन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी है? सर्वाधिक अच्छी विधि बताना है, तो इसमें कौन सी है ये बताना है। क्वेश्चन क्या है एक बार एक बार और देख लीजिए। एक बच्चे की वृद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन है? बच्चे की वृद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी है ये बताना है। मनोविश्लेषणात्मक विधि, मनोविश्लेषण विधि, तुलनात्मक विधि, विकासी विधि, सांख्यिकी विधि। ठीक है, तो कौन है दोस्तों? तो आंसर हो जाएगा आपका सी सही हो जाएगा, डेवलपमेंटल मेथड, विकासी विधि जो है वो आपका सही आंसर हो जाएगा। इसको नोट कर लीजिए। आगे देखिए चौवन नंबर क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसे बच्चे और वयस्क सीखते हैं। समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसे बच्चे और वयस्क सीखते हैं। तो किससे सीखते हैं? परिवार से, विद्यालय से, साथियों से, इन सभी से। तो दोस्तों समाजीकरण हम जो सीखते हैं सभी लोगों से सीखते हैं, जिस समाज में रहते हैं वहाँ से हम अनुकरण करते हैं, सीखते रहते हैं। तो हम पहले अपने घर से सीखते हैं, मम्मी पापा से सीखते हैं, फिर इसके बाद परिवार पड़ोस वहाँ से सीखते हैं, फिर दोस्तों से सीखते हैं और इसके बाद स्कूल, विद्यालय और समाज से सीखते रहते हैं। यही हमारा समाजीकरण है। पचपन नंबर देखते हैं, बच्चे के विकास के शिरस्थ सिद्धांत के अनुसार निम्न में कौन सा कथन सत्य है? बच्चों के विकास में शिरस्थ सिद्धांत के अनुसार निम्न में कौन सा कथन सत्य है, ये बताना है। ऑप्शन एक है विकास सिर से पैर की ओर होता है, विकास पैर से सिर की ओर होता है, विकास मध्य भाग से परिधि की ओर होता है। ऑप्शन डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों कि विकास जो है सिर से पैर की ओर होता है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तो इसको आप ध्यान दे लीजिएगा दोस्तों। ये दस क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं फ्रेंड्स तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पे आपको डेली प्रैक्टिस सेट कराया जाता है। तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार।